सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रमा किस राशि पर है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है ये भी बताऊंगा और बारह राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि आज बारह राशियों की क्या स्थिति है, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको उच्च पद की प्राप्ति होगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी और गुरु के नुस्खे क्या है, आज जिनका जन्मदिन उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए bhagya guru कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 5 March 2024, दिन है मंगलवार। सूर्योदय होगा सुबह छह बज के इकतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के तेईस मिनट पर। आज चंद्रोदय होगा अगले दिन तीन बज के सैंतीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा रात्रि बारह बज के तैंतालीस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा धनु राशि में। कृष्ण पक्ष है, नवमी तिथि है, मूल नक्षत्र है, सिद्धि योग है और आज का जो शुभ मुहूर्त है दोपहर बारह बज के नौ मिनट से लेकर के बारह बज के छप्पन मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर सायंकाल तीन बज के अट्ठाईस मिनट से लेकर चार बज के छप्पन मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में कोई यात्रा न करें और यात्रा अपरिहार्य है, लंबी दूरी के तो एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के करना आपके लिए अच्छा रहेगा। राहु काल में कोई भी कार्य मत करिए, शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभप्रद होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र के। आज का महामंत्र है ओम हंग हनुमते नमः। यह जो महामंत्र है संकट मोचन हनुमान जी का है। अगर आप संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करते हैं तो आपका मंगल ग्रह अच्छा होगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे, परेशानियां दूर होंगी और आपकी कुंडली में अगर मंगल की पोजीशन खराब है तो हनुमान जी की पूजा करने से आपका मंगल अच्छा होगा और आपका उत्तरोत्तर विकास होगा। ध्यान रखना है कि अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो केसरिया कलर का वस्त्र धारण करके करें, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, कौन सेना में जाएगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगा, कौन भूमि भवन खरीदेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस से धन लाभ मिलेगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है।
आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। सामाजिक कार्य क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी, सामाजिक जीवन आपका शानदार होगा, लोगों के प्रति आपका आस्था बढ़ेगा, व्यवसाय में बढ़ोतरी होगी, आपका समय उत्तम चल रहा है, चारों तरफ से लाभ के अवसर मिलेंगे। चापलूस स्वभाव के लोगों से दूर रहिए, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। सकारात्मक सोच रखने की जरूरत है। अगर आप इस तरीके के सकारात्मक सोच रखते हैं तो आप आगे बढ़ेंगे। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा। पिता से थोड़ा बेवजह बात विवाद हो सकता है, वैचारिक मतभेद रहेगा। भाग्य अनुकूलता लिए हुए है तो भाग्य से सारा कार्य संपन्न होगा। माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। पिता से थोड़ा सा वैचारिक मतभेद हो सकता है, छोटी छोटी बात को लेके विवाद हो सकता है। और हेल्थ वेल्थ को लेकर के सचेत रहिए, सावधानी क्या बरतनी है, अपने लक्ष्य के प्रति ध्यान दें। उपाय क्या करना, भगवान भोलेनाथ की आराधना करिए, बेलपत्र अर्पित करिए। शुभ अंक एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए व्यापार में थोड़ा सा उतार चढ़ाव का सामना कर, करना पड़ सकता है। आप अगर मेहनत करते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, लेकिन रुकावटों के साथ विघ्न बाधाएं आएंगे। कुछ रुकावटें आने से काम अधर में लटक सकता है, इसलिए अपना कार्य का प्रयास करिए, सफलता आपका राह देख रही है। परिवार में रिश्तों को लेकर के थोड़ा सा सावधानी से निभाने की जरूरत है। आज आपके लिए समय अच्छा है। छोटी छोटी बात को लेकर तनाव में आते हैं, तनाव न लें, पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें। पत्नी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। धन के धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी। आज समय आपका महत्वपूर्ण चल रहा है। रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, माली हालत अच्छी होगी, भूमि भवन खरीद सकते हैं, गाड़ी इत्यादि खरीदने का योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज आपको क्या करना है कि चंद्रमा को अर्घ दें, भगवान शिव की आराधना करिए और सफ़ेद वस्त्र जरूरतमंद व्यक्ति को दान करिए। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफ़ेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज के दिन आप अपने को शत्रुओं से घिरे हुए महसूस करेंगे। व्यवसाय सोच समझ करके करें और जो फैसले लें सोच समझ के लें। जितना रिस्क लेंगे उतना आज आपको लाभ मिलेगा और आपका मन प्रसन्न रहेगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे, दूर देश की यात्रा होगी, आपकी परेशानियां आज कम होंगी। सरकार और राजनीति से बड़े पैमाने पर लाभ मिलते हुए दिख रहा है। मनचाहा उपहार मिलने की संभावना बन रही है। भूमि, भवन, वाहन खरीदने का प्रबल योग बन रहा है। परिस्थितियां अनुकूलता लिए हुए हैं। माता का सुख मिलेगा, माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा और पिता के नेतृत्व में कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं, उसकी प्रबल संभावना बन रही है। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। खेल खिलाड़ियों के लिए समय अच्छा चल रहा है। जो खेल के क्षेत्र में रुचि रखते हैं आज उनकी प्रगति होगी। खेल के क्षेत्र में कैरियर तय होगा। इंडस्ट्री इत्यादि लगा सकते हैं। शेयर और ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा। छोटी छोटी बात को लेकर परेशान न हो। सावधानी क्या बरतनी है, वाद विवाद से बचें। उपाय क्या करना है, असहाय की मदद करें और उनको भोजन करावें और गाय को हरा चारा खिलावें। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव को लेकर के रहेगा और मन उद्विग्न रहेगा, तनाव में रहेगा, लेकिन शत्रुओं की शत्रुता से राहत मिलेगी। आपके गुप्त शत्रुओं में हरास होगी। व्यवसाय सोच समझ करके करें और व्यवसायिक जो निर्णय है, फैसले हैं, सोच समझ के लें। व्यवसायिक लोगों से लाभ मिलेगा। आज आपका मन प्रफुल्लित रहेगा। आपकी परेशानियां कम होंगी। सरकार और राजनीति से लाभ मिलेगा। राजनीतिक स्थिति मजबूत होगी। मनचाहा उपहार मिलने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा हो सकती है। प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। भूमि, भवन, वाहन खरीदने का प्रबल योग बन रहा है। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। आपकी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होंगी। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी है कि आज अपने को थोड़ा सा सोच समझ करके रहें और नकारात्मक सोच न लाने दें। उपाय क्या करना है? आज आपको ध्यान रखना है कि आम का पौधारोपण करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको कोई सरप्राइज बड़ा मिल सकता है और कोई बड़ा उपहार मिलने की संभावना बन रही है। भूमि, भवन, वाहन, सुख मिलने का प्रबल योग बन रहा है। धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे और आज दान करने की स्थिति है। लोगों को दान करेंगे, जो गरीब लोग उनको दान करेंगे। धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से दिन आपका अच्छा रहेगा। संततियों का सुख मिलेगा। पत्नी का स्वास्थ्य में सुधार होगा। खास तौर से नौकरी पेशे वाले जो व्यक्ति हैं उनके लिए बेहद शुभ है। आलस्य से दूरी बनावें, खूब मेहनत करिए, बड़ी सफलता मिलेगी। आज आपको ऋण से मुक्ति मिलने का योग बन रहा है। माता पिता का सुख मिलेगा। आलस्य का परित्याग करिए, कल पर कोई चीज न छोड़िए। प्रशासन से लाभ मिलेगा, सरकारी धन मिलेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। कोई पुरुष मित्र से आज आपको बड़ा लाभ मिलेगा और किसी बड़े अफसर से आज आपको बड़े पैमाने पर सहयोग मिलते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण रखें, सोच समझ करके कार्य करें। आज का दिन आपके लिए अच्छा है। उपाय क्या करना है? लाल वस्त्र मंदिर में दान करें। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है मैरून, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको भूमि, भवन, वाहन संबंधित मामले सुलझ जाएंगे। व्यापार में नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, तो व्यापार सोच समझ कर के करें। किसी स्ट्रेंजर से कोई लेन देन न करें। अनावश्यक व्यक्ति से मेलजोल एकदम न रखें। आपके साथ आज धोखाधड़ी हो सकता है। कठिन परिस्थितियों में धैर्य रखें।
माता पिता का आशीर्वाद मिलेगा, परेशानियां दूर होंगी, नए प्रकार के व्यापार करने का योग बन रहा है। शेयर से ट्रेडिंग में धन लाभ मिलेगा। फाइनेंशियल मामले आपके मजबूत होंगे। मैनेजमेंट के क्षेत्र से धन मिलेगा। कीमती सलाह से धन अर्जित करेंगे। आप लेखक हो सकते हैं, साहित्यकार हो सकते हैं। खेल के क्षेत्र में बड़ी प्रगति होते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाने की जरूरत है। निगेटिव सोच से बचें। उपाय क्या करना, हरा चारा गौशाला में दान करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आपको ध्यान रखना है कि बहुत इमोशनल है, छोटी छोटी बात को लेकर इरिटेट हो जाते हैं। तो आप इरिटेट ना हो, अपने कार्यों में मन लगा में कार्य को मन लगा के करें, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा चल रहा है, उनकी पढ़ाई लिखाई में सुधार होगा। व्यापार में अच्छी प्रगति होगी। व्यापार के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है। खासतौर से जो विद्यार्थी हैं पढ़ने वाले, उनका समय अच्छा चल रहा है, उनकी कैरियर के लिए समय अच्छा है। बेकार की बातों में समय बर्बाद ना करें। आपका स्वभाव विनम्र बनाए रखने की जरूरत है। कटुतापूर्ण व्यवहार करने से बचें। परिवार में आज आपकी समझ बढ़ेगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा और अपने कार्य पर केंद्रित रखें। सोच समझ करके कार्य करें। नया घर, भूमि, भवन, वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतने, विवादों से बचें। उपाय क्या करना, चींटियों को आटा और गुड़ खिलावें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज आपको एग्रेशन हो सकता है, गुस्सा आ सकता है, तो अपने गुस्से पर कंट्रोल करें। जो पैतृक संपत्ति पर विवाद चल रहा है वो मामले सुलझते हुए दिख रहे हैं। आपके व्यवसाय में ग्रोथ होगी। व्यापारी व्यापार में मुनाफा कमाएंगे। जो व्यापारिक क्षेत्र में लगे हुए हैं, आज उनके लिए लाभ का दिन है। चल अचल संपत्ति से लाभ प्राप्त होगा। मन को शांत रखकर अपने कार्य करने में लगें। एग्रेशन से बचें, गुस्से में ना आकर के कोई काम करें, नहीं तो दिक्कत होगी। जीवन में जो चल रहा है परेशानियां, उसका अंत होगा। पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद रहेगा। छोटी छोटी बात को लेकर परेशान होते हैं। माता पिता का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, लाल वस्त्र का दान करें। आज का शुभ अंक है छह, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम है। आपके बौद्धिक विकास होगा और व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी। व्यापार से धन लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन शांतिपूर्ण तरीके से व्यतीत होगा। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट में कार्य करते हैं तो उसमें आपका बड़ा मुनाफा हो सकता है और जो भी आप सुझाव देंगे उससे लाभ मिलेगा। नई पीढ़ी बहुत सकारात्मक महसूस कर, करेगी और जो नए लोग हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। यश पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। विदेश यात्रा से धन लाभ मिलेगा। पत्नी का सुख मिलते हुए दिख रहा है।
जहां आप कार्य करते हैं वहां वाद विवाद हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी मिलेगी, आध्यात्मिक विकास होगा, पांडित्य कर्म में रुचि बढ़ेगी, मंदिर इत्यादि कार्यों में आपका काफी योगदान रहेगा। लोगों की मदद करेंगे, धर्मार्थ कार्यों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें। उपाय क्या करना, असहाय व्यक्ति की मदद करिए और जो विद्यार्थी हैं उनको पुस्तक दान करिए। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है नारंगी, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि कानूनी दांव पेच सीखने में आज आपकी मदद मिलेगी, उसमें काफ़ी अच्छा रुचि रखेंगे। सामाजिक प्रतिष्ठा और यश में बढ़ोतरी होगी। प्रयासत कार्यों में आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे। पत्नी के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें, भूमि भवन का सुख प्राप्त होगा। माली हालत अच्छी होगी, नए व्यापार से धन लाभ का योग बन रहा है, परिस्थिति अनुकूल है, घर में नया मेहमान आ सकता है। तेज गति की गाड़ी न चलावें, किसी भी स्ट्रेंजर से कोई लेन देन न करें, माता पिता से विवाद न करें। सावधानी क्या बरतनी है, बहुत ज़्यादा व्यय करने से बचें, आय और व्यय में सामंजस्य स्थापित करें। उपाय क्या करना है, पुस्तक दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। सरसों का तेल दान करें। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपके आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, आपके काम के को गति मिलेगी। आज अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। स्वास्थ्य में प्रतिकूलता हो सकती है, माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है। जीवन साथी के साथ आज आपका मस्ती में दिन बीतेगा और उनसे रिश्ते अच्छे होंगे। मेहनत से धन अर्जित करेंगे और जीवन संगनी का मेंटल, मॉरल, इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। नौकरी मिल सकती है, घर वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा। पिता के आशीर्वाद से कई महत्वपूर्ण कार्य करेंगे और रोग और शत्रु परास्त होंगे। और अगर कोर्ट कचहरी में कोई मामले चल रहे हैं तो उसमें आपको विजय श्री मिलेगी, सरकारी नौकरी मिलेगी। खेल के क्षेत्र में आपको बड़ी उपलब्धि मिलते हुए दिख रही है। आयात निर्यात से धन मिलेगा। तेज गति की गाड़ी चलाने से परहेज करें। सावधानी क्या बरतें, जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें और अपने हेल्थ पर विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना, असहाय को पुस्तक एवं वस्त्र गिफ्ट करें, काला कंबल दान करें और ख़ास तौर से शनिवार के दिन लोहे की कोई वस्तु न खरीदें। शुभ अंक छः, शुभ रंग हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। सोच समझ करके कार्य करने की जरूरत है और माली हालत अच्छी होगी। जितना परिश्रम करेंगे उससे ज़्यादा आर्थिक लाभ होगा। आज आपके व्यापार में गति आएगी, आपके चेहरे पर खुशियां लौट आएंगी। खासतौर से जो नौकरी पेशा वाले जातक हैं उनके लिए आज का दिन बेहद शुभ है। परिस्थिति अनुकूल है, स्कूल खोल सकते हैं, कुछ बदलाव आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। सरकार और राजनीति से आपको लाभ मिलेगा। माली हालत सशक्त होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा। भूमि भवन वाहन खरीद सकते हैं। स्कूल कॉलेज टेक्निकल एजुकेशन में कुछ अच्छा कार्य कर सकते हैं जिससे आपका नाम होगा। सरकार से आज आपको पुरस्कार मिल सकता है, किताबें आपकी आज पब्लिश्ड हो सकती हैं, आज आपको पुरस्कार मिल सकता है। बहुत सारे जो रुके हुए कार्य हैं, हो सकता है उसकी प्रबल संभावना बन रही है। तेज गति की गाड़ी एकदम न चलावें। सावधानी क्या बरतनी है, आलस्य अपना समय नष्ट न करें। उपाय क्या करना है, आम एवं सेव मंदिर में दान करें। ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है गोल्डन, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है पाँच तारीख, तो आज जिन दर्शकों का जन्मदिन, उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्दिक प्रगति हो, आपको सुख समृद्धि यश पद प्रतिष्ठा प्राप्त हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन, उनका मूलांक होता है पाँच, तो खासतौर से पाँच, चौदह, तेईस तिथि के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है पाँच। पाँच नंबर वाले जो लोग होते हैं बड़े महत्वपूर्ण होते हैं, महत्वाकांक्षी होते हैं, अपने जीवन में महान उन्नत करते हैं और प्रतिकूल परिस्थिति में उनके हौसले बढ़ जाते हैं। माली हालत अच्छी होगी, नए तरह के कार्य करेंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे, विदेश जाने का योग बनेगा और राजनीति में लाभ मिलेगा। देखा जाए तो यह कालखंड पूरा आपके लिए महत्वपूर्ण है। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए काफ़ी अच्छा है। सरकारी पद में बढ़ोतरी होगी, पदोन्नत होगी, माली हालत अच्छी होगी, नए तरह के कार्य करेंगे, व्यापार में प्रगति होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा, दाम्पत्य जीवन में सुधार आएगा। वहीं जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड प्रतिकूलता लिए हुए रहेगा, कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और अंततः आप अपने भौतिक क्षमता के बल पर सफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, आलस्य का परित्याग करें, अपनी गोपनीयता बरतें, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत भगवान गणेश जी की आराधना करें और गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। आप देखेंगे कि आपके लिए समय अच्छा रहेगा। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, हैप्पी बर्थडे। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि सप्ताह का जो सात दिन होता है बड़ा महत्वपूर्ण होता है। खास तौर से हिंदू धर्म ग्रंथों में, सनातन धर्मों में दिन का बड़ा महत्व है। दिन के हिसाब से अगर आप प्रभु की पूजा करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हर दिन के देवता अलग होते हैं, उनके ग्रह स्वामी अलग होते हैं, उनकी पूजा पाठ करने का तरीका अलग होता है। अगर आप उस हिसाब से अपने को पूजा करें, उपाय करें तो निश्चित रूप से आपका मंगल ग्रह अच्छा होगा। तो आज मंगलवार है, तो मंगल मंगल दिन का जो स्वामी होता है वह पृथ्वी पुत्र मंगल होते हैं, जो ग्रहों के सेनापति हैं और इनके स्वामी संकट मोचन हनुमान जी हैं। तो यदि किसी भी व्यक्ति की कुंडली में मंगल ग्रह खराब है तो व्यक्ति को परेशानियां आती हैं, हड्डी की परेशानी होती है, बीपी बढ़ जाता है, तमाम तरह के रोग का सामना करना पड़ता है।
अगर वही मंगल अच्छा हो तो व्यक्ति भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाता है, पुलिस सेवा में जाता है, सेना में बड़ा कार्य करता है, टेक्निकल फील्ड का व्यक्ति होता है, उसकी आत्मबल बहुत मजबूत होती है, भूमि भवन प्रॉपर्टी से उसको लाभ मिलता है। तो अपने मंगल ग्रह को कैसे ठीक करें जिससे आपकी धन की स्थिति अच्छी हो, व्यापारिक स्थिति अच्छी हो, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिले। तो आपको क्या करना है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी की आराधना करें, ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और हंग हनुमते नमः इस मंत्र से हवन करें। इस तरीके से अगर इक्कीस मंगलवार करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी ग्रह स्थिति अच्छी होगी। जब किसी व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोष होने के नाते शादी नहीं हो रही है तो आप क्या करें कि हनुमान जी को 21 मंगलवार चोला चढ़ावें, इससे शादी में हो रही विघ्न बाधाएं दूर हो जाएंगी। यदि आपको लगता है कि आपकी दुर्घटना हो रही है, रोग और शत्रु से परेशान है, तो सुंदरकांड का पाठ करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो छोटे छोटे उपाय बताया, अगर ये करते हैं तो आपके लिए बहुत ही लाभप्रद रहेगा। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।